हेलो फ्रेंड, मैं हूँ उषा धुर्वे और welcome है आपका अपने चैनल Gardening With Usha पे। तो जो मैंने तीन हफ्ते पहले जो Succulent बुलाए थे तो उसकी मैंने रिपोर्टिंग आपके साथ ही की थी। तो देखिए आज मैं उसकी अपडेट दे रही हूँ। तो इस तरह से ये मेरे सारे प्लांट बहुत ही अच्छे से चल रहे हैं और इसमें ग्रोथ भी चल रही है और इसके जो पत्ते हैं वो थोड़े से लेंकी से नहीं हुए हैं और ये बहुत ही फ्रेश दिख रहे हैं। तो चलिए आज मैं बताती हूँ कि इसके लिए मैंने कौन सा सॉइल मिक्स तैयार किया था। तो देखिए इसमें मैंने लिया था ये काउडंग है, यानी गोबर खाद। तो ये मैंने ली थी दो पार्ट।
इसमें आप लीफ कंपोस्ट या गोबर खाद ऐसे मिला के भी इसमें डाल सकते हैं। जो भी आपके पास कंपोस्ट हो तो वो दो पार्ट मैंने लिए हैं यहाँ पे। और उसमें डाला है, देखिए।
रेत जिसे बजरी भी कहते हैं। तो ये मैं लूँगी दो पार्ट। देखिए इस तरह से इसे मैंने छान के लिया है। तो इसमें दो पार्ट में डालूँगी रेत और इसे अच्छे पानी से धो लीजिए। इससे क्या होता है, इसमें जो भी यानी फंगस वगैरह लगने का डर नहीं होता। तो इस तरह से दो पार्ट हमने ली है रेत। रेत
इसमें दो मुट्ठी
लेंगे कोकोपीट। इससे नमी बनी रहेगी, यानी एकदम से ये ड्राई नहीं होगा। और इस तरह से ये हमारा सॉइल लेस मीडिया यानी Succulent के लिए तैयार हो जाता है। और उसमें थोड़ा सा डालेंगे इप्सम सॉल्ट, अपने हिसाब से बिल्कुल थोड़ा सा, इस तरह से। इसमें और डालेंगे नीम खली। इसमें बहुत ही माइक्रोन्यूट्रिएंट होता है, तो ये बहुत ही यानी Succulent के लिए अच्छी होती है। तो एक मुट्ठी मैं डालूँगी नीम खली। अब इसमें डालेंगे हम सीविड एक मुट्ठी, देखिए इस तरह से, या और भी इसमें आप डाल सकते हैं। ये स्लो रिलीज फर्टिलाइज़र है, तो इससे क्या होता है कि बहुत दिनों तक हम Succulent को कुछ नहीं डालते तो भी चलता है और ये अपने आप इसमें से जो भी उसे न्यूट्रिएंट चाहिए वो ले लेता है। तो इस तरह से सीविड हमने डाला है। और बाद में ये बोन मिल, देखिए एक मुट्ठी और थोड़ा सा डालती हूँ, देखिए इतना सा। तो ये हो गया हमारा Succulent के लिए सॉइल लेस मीडिया। तो इस तरह से हमारा ये तैयार हो गया है। तो इसमें अब रह गया है सिर्फ थोड़ा सा फंजीसाइड और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए इस तरह से। और चलिए अब हम लगाते हैं इसको। तो ये मैंने डीआईवाई पॉट बनाया है, घर पे ही तैयार किया है। तो मैं जब समर का महीना होगा तो उसमें आपको मैं बताऊंगी कि इसे कैसे तैयार करते हैं। तो इसे एक साल हो चुका है और इसमें मैं छोटे-छोटे पौधे लगाती हूँ तो बहुत ही प्यारा लगता है। तो इस पे छोटा सा एक पत्थर रख देंगे, यानी जो भी उसका होल है उसमें से पानी अगर ज़्यादा हुआ तो वो नीचे से निकल जाता है। तो इसलिए हम उस पर छोटा सा पत्थर रखेंगे और इसमें अब हम इसे भर देंगे इस तरह से।
देखिए, अच्छे से इसे हिला लीजिए। और ये देखिए, थोड़ा सा फंगिसाइड डालकर ये पानी हम इस मिट्टी में डाल देंगे इस तरह से। तो इस तरह से मैंने अपने Succulent के लिए ये सॉइल मिक्स तैयार किया था। तो इसमें ग्रोथ बहुत ही अच्छी चल रही है, तो मैं इसका रिज़ल्ट भी आपको दिखाऊंगी। और इस तरह से छोटी सी जगह बनाकर इसमें ये Succulent आप लगा लीजिए। तो इसे मैंने ऑनलाइन शॉपिंग की थी मैंने इसकी, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत ही महंगे मिल रहे थे ये सारे। तो इससे यानी आप जो मेरा तीन हफ्ते वा, पहले वाला वीडियो अगर देखेंगे तो उसमें आपको पता भी मिल जाएगा और आप भी वहाँ से ये Succulent बुला सकते हैं। इस तरह से मैंने अपने Succulent तीन हफ्ते पहले लगाए थे। तो आज मैं उनकी अपडेट देती हूँ, यानी उनकी कंडीशन आपको दिखाती हूँ कि ये किस तरह से अब बन गए हैं। तो ये देखिए हमारा ये लगकर तैयार हो गया है।
तो देखिए इसी प्रोसीजर से मैंने सारे जो मेरे Succulent थे उनको मैंने लगा लिया है इस तरह से, और इनको मैंने पानी भी दे दिया है। तो इनको पानी कब देना है, जब ये पूरा ड्राई हो जाता है, क्योंकि हमारे इस सॉइल मिक्स में सॉइल नहीं है, ये सॉइल लेस मीडिया है, तो ये बहुत ही यानी ड्राई हो जाता है, तो इसीलिए हमें इसका पानी का ध्यान रखना पड़ता है। तो ये सारे लगकर तैयार हो चुके हैं और अब देखते हैं।
तो ये तीन हफ्ते बाद का अपडेट है। देखिए बहुत ही यानी देखिए लग चुके हैं और कितने हेल्दी लग रहे हैं। तो इसे काट कर मैं और भी जगह लगा दूंगी, इससे ये पूरा फैल जाएगा और इसे मैं हैंगिंग में भी यूज़ कर सकूँगी इसको। और ये देखिए इसे कहते हैं स्ट्रिंग पर्ल है ये। तो देखिए ये भी मेरा लग चुका है, आप यहाँ से देख सकते हैं थोड़े से एकदम फ्रेश लग रहे हैं और इनमें एक चमक भी आ गई है। तो इसका मतलब है ये लग चुके हैं। और ये सॉइल मिक्स जो है तो ये इनके लिए परफेक्ट है। और इसी तरह से अब चलते हैं, ये छोटा सा टूट गया था तो मैं इसे इसी में लगा दूंगी। और ये देखिए, और इसका नाम तो नहीं पता, लेकिन ये कमल जैसा ही लगता है।
मुझे ज़्यादा Succulent के नाम नहीं पता है।
और देखिए इसमें यानी थोड़ा सा मैंने जो भी बड़ी वाली जो रेत होती है तो वो इसमें डाल दिए थे। और ये देखिए ये भी लग चुका है और बहुत ही प्यारा लगता है। मेरे एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने पूछा था कि इन Succulent को क्या हम शेड में रखेंगे, तो नहीं, ये शेड वाला प्लांट है, लेकिन किसी भी प्लांट को सुबह की धूप यानी दो चार घंटे की धूप बहुत ही ज़रूरी होती है, तो इनको भी धूप चाहिए। एकदम ये शेड में नहीं बढ़ेंगे और इतनी अच्छी ग्रोथ इनकी नहीं हो सकेगी, तो इसलिए सुबह की धूप इनको मिलनी ही चाहिए और बाकी पूरे दिन की इन्हें आप इसे शेड में रख सकते हैं।
मैंने इसमें सीवीड दे दिया है और जो कंपोस्ट होती है तो वो बहुत दिन तक चलती है। और ये देखिए जो छोटे छोटे से इसके पत्ते टूट गए थे तो वो मैंने इसी यानी कोकोपीट और इसमें कंपोस्ट है और थोड़ा सा फंजीसाइड डाला है। तो आप देख सकते हैं पास से कि इनमें देखिए छोटे छोटे पौधे निकल रहे हैं। तो ये मेरे लिए बहुत ही प्यारा एक्सपीरियंस था क्योंकि मैंने अभी तक ये नहीं देखा है और ये मुझे बहुत ही प्यारा लगा। और देखिए बिल्कुल छोटे छोटे से पौधे हैं जो ग्रोथ कर रहे हैं। तो इस तरह से और बहुत सारे प्लांट इसके तैयार हो जाएँगे। सिर्फ देखिए पत्ते का एक हिस्सा जो होता है वो थोड़ा सा आपको इसमें डालना है इस कोकोपीट में। उस, उसके बाद देखिए अपने आप इसमें यानी ये लीफ से propogate होते हैं। तो देखिए और बाकी जो लगे थे उससे छोटे-छोटे जो पौधे थे वो भी बड़े बन गए हैं। और मैं आपको पास से दिखाती हूँ, ये देखिए इनमें बहुत ही अच्छी देखिए ग्रोथ हो रही है। तो ये भी मेरे फ्री में प्लांट तैयार हो जाएंगे। और जो भी बचे कुचे और पड़े हुए थे, थे तो सभी को मैंने इनमें लगा दिया था। तो देखिए ये तैयार हो गए हैं। और जो अडेनियम थे मेरे ऑनलाइन जो मैंने बुलाए थे तो उसका वीडियो भी आपको मिल जाएगा। तो देखिए इस इनकी भी ग्रोथ बहुत ही अच्छी तरह से चल रही है। तो मैंने जो भी ऑनलाइन अनबॉक्सिंग किया था तो उसकी अपडेट आपको देनी थी। इस तरह से देखिए इसमें कली भी बनाई है और देखते हैं कि कौन सा फूल खिलता है। और ये भी ऑनलाइन ही परचेज़ किए थे मैंने और इनकी भी ग्रोथ बहुत ही अच्छे चल चल रही है। और देखिए इन पे नंबर भी डाले हुए हैं इस तरह से। तो ये तो कुछ अलग ही लग रहे हैं। और इसमें देखिए बर्ड्स निकल आई हैं। अगर पास से देखते हैं तो आपको यहाँ पे बर्ड्स दिखेगी। तो इस तरह से सारे एडेनियम मेरे लग चुके हैं, यानी कोई भी अरे, जो एडेनियम है वो मेरा नहीं गला है। और ये जो गणपत गार्डन है उन्होंने मुझे गिफ्ट भेजे थे चार प्लांट। तो देखिए इनकी भी ग्रोथ बहुत ही अच्छे से चल रही है। और देखिए कितने सारे ब्रांचेस इनमें निकल आई हैं। तो ये ऐसी वैरायटी है कि जिन पर बहुत सारे फ्लावर आते हैं। तो ये बहुत ही, ये अरेबिकन की वैरायटी है। इस तरह से ये दो प्लांट है और दो प्लांट जो है वो वहाँ पे रखे हैं, तो वो भी मैं आपके साथ कभी शेयर करूँ। तो फ्रेंड्स आज थी ये अपडेट वीडियो इन अनबॉक्सिंग जो भी मैंने प्रोडक्ट किए थे उसकी। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, happy gardening, stay safe.